नमस्कार, वेलकॉम अटे इंग्लेस स्टडी, आइम रेखा गुपता, इंस यूर्यू शेलेक्शन विद फोकस 13. इस तेन कोसें इंग्लेस सेरेज, प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें, दो नाट फॉर्गेट तो सब्सक्राइब चैनल. Let us see the first question of this video, in which poem do we get the reference of Proteus and Triton? तो वो कौन सा poem है, जहां पे हमें Proteus और Triton का reference रेखने को मिलता है, तो that is The World is Too Much With Us. William Wordsworth का poem है, The World is Too Much With Us, ये सौने तेन का, इसी सौनेक में Wordsworth ने Proteus और Triton का जिक्र किया है. It is a Petrarchan sonnet, criticizes the world of the first industrial revolution for being absorbed in materialism and distancing from nature. ये Petrarchan style का sonnet है, वर्जवर्ट का, और इसमें वर्जवर्ट ने industrial revolution जो हुआ था, उसको किटिसाइज किया है, और साथ में ये कहा गया है, कि कैसी लोग जो है, materialism की तरफ भाग रहे हैं, और nature से दूर होते ही चले जा रहे हैं. इसमें, composed हुआ था, 1802 में, और published होता है, poems in two volumes में, 1807 में. तो याद रखेंगे कब composed हो रहा है, 1802 में, और 1807 में, published होता है, poems in two volumes में. राइमी स्किम देख लेते हैं, A, B, A, B, A, B, A, B, B, A, B, B, A, C, D, C, D, C, D. तो क्या है राइमी स्किम स्किम की, the world is too much with us की, A, B, B, A, B, A, B, A, C, D, C, D, C, D. ओपनिंग लाइन, the world is too much with us, late and soon, getting and spending, ये ओपनिंग लाइन है, इस स्किम की. विले वेस्ट और पावर्स लीटिल, वेसे इन नेचर, दैट इस आवर्स. तो ये ओपनिंग लाइन है, the world is too much with us की, और राइमी स्किम आप लोगों ने देख लिया है, A, B, B, A, A, B, B, A, C, D, C, D, C, D. और ये प्रिटार्कन स्टाइल की सॉनेट से, कंपोसर होता है, 1802 में, और पब्लिश होता है, 1807 में, पोयम सिंग टू वॉल्यूम्स में, और इसमें, वर्स वर्स ने क्या प्रजेंट किया है, जो लोग मेटरियलिजम के दर भाग रहे थे, इंडेस्टिर रिवॉलुशन क की वज़स से, और नेचर से दूर जा रहे थे, उसी चीज को जो पोयम है, The World is Too Must With Us में, प्रजेंट किया है, और प्रोटियस और ट्राइटन का जिक्रे इसी पोयम में है, Q2, वर्ट्सवर्ट's first poem, An Evening Walk, shows the influence of poets, Rosset, Rousker, and Delive on him, French, यहां पे जो gap दिया है, फिल करने के लिए, तो यहां पे question पुछा गया है, कि वर्ट्सवर्ट का जो first poem, An Evening Walk, इसमें किस का प्रभाव देखने को मिलता है, तो इसमें जिनका प्रभाव देखने को मिलता है, वो poets है, Rosset है, Rousker है, और Delive है, और यह जो तीनों poets है, यह कौन है, यह तीनों ही French poets से याद रखेंगे, तो वर्ट्सवर्ट की जो first poem, An Evening Walk है, उसमें French poets, Rosset, Rousker, और Delive का influence देखने को मिलता है, An Evening Walk, a romantic poem for nature lovers published in 1793, तो An Evening Walk जो है, एक nature poem है, romantic poem है, nature lovers के लिए, और यह published होता है, 1793 में, composed होता है, यह कब composed किया था, विलियम वर्ट्सवर्ट ने, जब ही school life में थे, और इसमें एक young lady को address किया गया है, that is, his sister Dorothy, याद रखेंगे, उन्होंने अपने sister Dorothy को address करके, इस poem को लिखा है, और जब यह school time में थे, तभी यह compose हुआ था, Qusay No. 3, About whom did Arnold write in his poem, Memorial Verses, He led us as we lay at birth on the cool flowery lap of birth, Matthew Arnold, जाने माने पोएट है इस language के, और इनोंने लिखा है, Memorial Verses, यह इनकी एलिजी है, तो इसमें इनोंने, किसके लिए यह बात कही है, He led us as we lay at birth on the cool flowery lap of birth, तो यह William Versesworth के लिए कहा है इनोंने, क्योंकि इस poem में, जो यह Memorial Verses है, यह William Versesworth के लिए ही इनोंने लिखा था, तो उन्हें को indicate करते हुए, उन्हें को refer करते हुए, उन्होंने यह statement लिखा है, Matthew Arnold's Memorial Verses is an L.E.C. written in 1852, mourn the death of the great William, English nature poet William Versesworth, तो देखें, यहाँ पे दिया है, कि Matthew Arnold का जो Memorial Verses है, यह एक L.E.C. है, और इसको इनोंने कब लिखा था, 1850 में Arnold ने लिखा था, क्योंकि 1850 में William Versesworth का death होता है, तो उनके death पर ही, उनकी death को mourn करनी के लिए, उन्होंने यह L.E.C. लिखा है, और वर्जवर्ट के साथ साथ इनोंने को थे और Lord Gordon Byron, इन दोनों लोगों को भी इस Memorial Verses में सामिल किया है, तो कुछन पूचा जा सकता है, कि Matthew Arnold का जो Memorial Verses है, इसमें इनोंने किन पोईट के death को mourn किया है, तो that is William Versesworth, Gothay and Lord Byron. और Matthew Arnold का Memorial Verses कब पुब्लिष्ट हुआ था? 1850 में, after the death of William Versesworth, क्योंकि उनका भी जो death थे William Versesworth का 1850 में ही हुआ था. Then you should recall this, कि He led us as we lay at birth on the cool flowery lap of birth. तो ये सेंटेंस भी याद रखेंगे कि कहां से लिया गया है, तो Memorial Verses से लिया गया है, किस पोईट का ने लिखा है, तो Arnold ने लिखा है, किस के लिखा है, तो William Versesworth के लिखा है. Next question, Will no one tell me what she sings? Perhaps the planktube numbness flow, the evo-immensate lines appear in the solitary reaper. तो देखें, यहाँ पे William Versesworth का ये पोयम है, The solitary reaper, इसमें वर्सवर्थ लिखते हैं कि Will no one tell me what she sings? क्या कोई मुझे नहीं बताएगा कि वो क्या गा रही है, तो जो solitary reaper में जो लड़की होती है, वो फसल काट रही होती है और काटती हुए वो सिंगिंग भी कर रही होती है, Jack Workshopton, Share recon, Sharing a song lovely song कोĩ सिंगिंग कर रही होती है, तो वो वो स्कॉर्थ लेंग्विश में गा रही होती है, वो जो वास्वर्थ को ये पता तो रहता है कि ईसके जो songs से, वो shared songs से, जो भाष्वर्थ वो जान पाते हैं कि वो क्या क्या गा रही है, Because of language difference. तो यह सॉलिटरी रिपर से सेंटेंज लिया गया है यादर किंगे कोटेशन विल नोगन तेल में वाट सी सेंग्स परहाफ्स तो प्लेंटिव नमनेस फ्लोग अलिरिक कोय में यह एंट जीरो सेवन में पब्लिष्ट होता है इंस्पारड बाइस और इंस्पारड वाई इस सिस्टर टूर थी यह दोनों लोग इस्टे किये थे एक विलेज में इस्टेट हाय में जहां पे स्कॉटलेंड में बाल की बाल की देर नाम का जगह है महीं पे एक छोटा सब बिले से इस्टेट हाय और वहीं पे यह दोनों लोग इस्टे किये थे वर्जवर्थ और उनकी सिस्टे दोरो थी तो उसी इस टाइम में यह इंस्पायर होकर इन्होंने यह पोयम लिखा था और जो थीम इस पोयम की इवर लास्टिंग ब्यूटी क्या अर इसप्ए में किसका में किया गया है तो एक शॉर्थी में में किया गया है एक सक इस गल का में किया गया है फो उस राइपाइपाइप इपाऊँक them libraries एंपिदे Auch sorry ripping the crops and also she was singing a shared song. Next question, the line the shawl was like a star and dwelt apart appear in London 1802. तदेखे London 1802 ये भी शोने ते William Wordsworth का और इसमें ये लाइन है ताइशोन was like a star and dwelt apart तो ये याद रिखेंगे और ये लाइन किसके लिए Wordsworth ने लिखा है? जॉन मिल्टन के लिखा है. एक्स्ट्रा Facts देखें लें, लंदन 1802 इस अ पेट्राइकल सॉनेट और जॉन मिल्टन पॉबिस्ट इन पॉएम्स इन ने लिखा है, और ये पॉएम्स इन टू वॉल्यूम्स में 1807 में पॉबिस्ट होता है. Theme के आए, Worry About England's Moral and Intellectual Decline इस Sonnet में वर्स वर दिखाते हैं कि जो England है उसका moral और intellectual decline कैसे हो रहा है rhyme scheme देख लेते हैं ABBA, ABBA, CDD, ECE यह rhyme scheme है, London 1802 का It is written the second person and address the late poet John Mitter Second person के form में लिखा गया है यह poem और John Mitter को address करता है तो क्या क्या चीज़ आपको याद रखना है इस question में First thing is that Thy soul was like a star and dwelt apart यह sentence किस poem से लिया गया है तो London 1802 से लिया गया है यह किस की poem में William Worsworth की है इसमें किस के बारे में लिखा गया है तो John Mitter के बारे में लिखा गया है दाई शोल दब किस का शोल John Mitter का सोल और फिर साथ में London 1802 जो है यह Petrarchan Sonnet है poems in two volumes में published होता 1807 में theme में England की moral और intellectual decline Actually इस poem में John Mitter का invoke करते हुए words word बताना चाहते हैं कि देखिए John Mitter को indicate करते है कि आपका England कैसा हो गया है किस तरह से morally और intellectually decline हो रहा है अगर आप होते हैं तो अपनी poem से आप क्या करते हैं लोगों को aware करते हैं जागरो करते हैं ऐसा words word बत ने इस poem में London 1802 में कहा है Next question Who has written the inner vision Inner vision किस ने लिखा है तो William Wordsworth ने लिखा है आपकेंगे The inner vision is a poem written by William Wordsworth Question number 7 In William Wordsworth The solitary reaper The solitary highland lass is a girl from Scotland तो देखिए question आगे अफर से solitary reaper से मुचा जा रहा है कि solitary reaper में solitary highland lass कौन है तो lass का मतलब होता है लड़की और solitary highland highland यूज कियागे Scotland के लिए तो a girl from Scotland याद रखिएंगे Next question Wordsworth The borderers comes under the category of worst tragedy तो William Wordsworth का जो the borderer से वो एक play है tragic play है और ये worst tragedy के category में आता है This is the part of classical tragedy The borderers जो है वो classical tragedy का part है Question number 9 In which poem of Wordsworth does the line Our birth is but a sleep and forgetting occurs in the verse verse poem Immortality Ode Here is question that this line Our birth is but a sleep and forgetting occurs in the verse verse poem Immortality Ode This poem is written in 1804 published in poems two volumes The poem is completed into two parts This poem is completed into two parts First part of four stages is completed in 1802 and seven stages completed in 1804 Theme is memory and sense of loss तो याद रखेंगे Immortality Ode से ये line लिया गया है and birth is but a sleep and forgetting occurs ठीक और ये poem लिखा गया था 1804 में published हुआ था poems in two volumes में 1807 में इस poem को Wordsworth दो बार लिखते हैं एक बार चार स्टेंजा लिखते हैं पोर स्टेंजा कब लिखते हैं 1802 में और एक बार सावन स्टेंजा लिखते हैं 1804 में इस poem के theme में Memory and sense of loss Now the last question Who has written the poem The Thorn? The Thorn The Thorn किसने लिखा है? किसका poem है The Thorn? It's from William Wordsworth The Thorn के राइटर को ने William Wordsworth दे याद रखेंगे कब लिखा गया था? 1789 में Inspiration from Inspiration from Experience of Sing a Hawthorn Tree on Quantic Hill in Summerset Shire तो देखे इस poem को लिखने के पीछे कहां से inspiration मिला था Wordsworth को Quantic Hill जो कि Summerset Shire में लोकेटेड था महां पे एक Hawthorn Tree था मैं इसे experience इनको मिला था और उसी experience से inspired होकर Wordsworth ने The Thorn Poem लिखा 1789 में इनकों लिखाएबल जो स्पीकर उसके दोरह नरेट किया गया है तो अनरेलायबल स्पीकर जो है वो डायरेक्ली अड्रेस करते है रीजर को गॉसिपिंग टोन में याद रखेंगे तो The Thorn किस ने लिखा है? William Wordsworth ने लिखा गया है कहां से इंस्पाइड हुए थी Summer Street शायर में क्वेंटक जो हील है वहां पे हाउथन ट्री को देखकर उनको जो एक्स्प्रेंस मिलता है उसी अनुवा के बेस पे इन्होंने The Thorn Poem लिखा है और लिरिकल बैलेट के फॉस्ट एडिशन में पॉब्रिश्ट होता है फॉस्ट एडिशन लिरिकल बैलेट का कव आता है 1798 में और इसको नरेट कौन करता है Unreliable Speaker जो रिडर को डिरेक्ली अड्रेस करता है गॉसिपिंग टून में इस इस आल इबाट फॉर तोदेश वीडियो प्रिशन लिक दो एक डिर भीयाओ तो रिज्रापित को एक डिव्याओ